आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट्स, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में क्या रखा कि how does the magnetic moment and pole strength of two parts of a magnet change if magnet is cut into two pieces along its length. ठीक है, यदि magnet को हम लोग लेंथ के अलोंग कट कर रहे हैं तो magnetic moment और pole स्ट्रेंथ जो है आपका कैसे चेंज करेगा, that is asking from the question. ठीक है, सबसे पहले अगर मैं बात करूंगा कि जो डाइपोल मोमेंट होता है आपका, ठीक है, डाइपोल मोमेंट जो आपका होता है, dipole moment of bar magnet, ठीक है, बार magnet का जो आपका डाइपोल मोमेंट होता है, हम लोगों ने क्या पढ़ रखा है कि वो आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपका volume of the, directly proportional होता है आपका volume of the bar magnet, ठीक है, ठीक है, volume of the bar magnet के, ओके। अब पॉइंट हमारे यहाँ पे क्या है कि हम लोगों ने इसको टू पार्ट्स में, इसको हम लोगों ने क्या किया, इसको कट किया, ठीक है। हम लोगों ने क्या किया कि two parts of the magnet change, जब अब हम लोगों ने magnet को इसको टू पीसेज में अलोंग द लेंथ कट कर दिया, ठीक है, तो होगा क्या कि जब हम लोग इसको दो पीसेज में कट करेंगे तो वहाँ पे वॉल्यूम क्या हो जाएगा आपका, वॉल्यूम आधा हो जाएगा, ठीक है। अगर लेंथ के अलोंग अगर मैं कट करता हूँ तो आफ्टर कटिंग क्या हो जाएगा, आफ्टर कटिंग जो वॉल्यूम हमारा हो जाएगा, वॉल्यूम विल हाफ, ठीक है, वहाँ पे वॉल्यूम आपका आधा हो जाएगा। और यदि आपका वॉल्यूम आधा हो रहा है तो वी कैन से कि जो आपका डाइपोल मोमेंट है वो भी आपका क्या हो जाएगा, dipole moment will also half, ठीक है, वो भी आपका क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा, क्योंकि dipole moment of bar magnet जो होता है that is directly proportional to the volume of the bar magnet, ठीक है। अब रही बात pole स्ट्रेंथ के बारे में, ठीक है, तो यदि मैं बात करूं pole स्ट्रेंथ के लिए, ठीक है, तो pole स्ट्रेंथ का हम लोगों ने रिलेशन क्या पढ़ रखा है, pole स्ट्रेंथ जो हमारा होता है that is equal to what, तो वो आपका इक्वल होता है डाइपोल मोमेंट, वो आपका इक्वल होता है dipole moment upon length of the magnet, ठीक है, जिसको इनफैक्ट लिख सकते हैं अपन एम बाई एल। अब पॉइंट हमारे यहाँ पे क्या है कि जैसे कि मान लीजिए कि आपका एक बार magnet दे रखा है, ठीक है, सपोज करिए कि आपका बार magnet है। अब यदि मैं इस बार magnet को अलोंग द लेंथ ऐसे कट करता हूँ तो कट करने के बाद एक मेरा ऊपर का हिस्सा मिल जाएगा, ऊपर वाला हिस्सा समथिंग कुछ ऐसा, और एक मुझे नीचे का हिस्सा मिल जाएगा, ठीक है। बट यदि आप गौर करोगे तो इसके लेंथ में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, ठीक है। लेंथ जो पहले था वही लेंथ बाकी के इन दोनों कटे हुए मटेरियल का भी है, ठीक है। So along the length cut करने पे लेंथ में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा, भले ही वॉल्यूम आपका आधा हो जा रहा है लेकिन लेंथ में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा, ठीक है। तो in fact what we can say कि जब हम लोगों ने इसको along the along its length जब कट किया, लेंथ के अलोंग जब कट किया, तो लेंथ, लेंथ वाला टर्म हमारा क्या है, लेंथ वाला टर्म तो हमारा कांस्टेंट ही रह जा रहा है, ठीक है। तो अगेन हम लोग क्या कह सकते हैं, अगेन हम लोग कह सकते हैं कि जो pole strength है यहाँ पे, वो pole strength एक्चुअली क्या है, तो यहाँ पे जो हमारा pole strength है दैट इज व्हाट, तो that is directly proportional to dipole moment, okay. अब यदि डाइपोल मोमेंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो फिर से हम लोग वही कॉन्सेप्ट लगाएंगे कि डाइपोल मोमेंट तो वॉल्यूम ऑफ बार magnet के प्रोपोर्शनल है, तो हम लोग फिर से वही कहेंगे कि यदि वॉल्यूम आधा हो रहा है तो pole strength भी आपका क्या होगा, pole strength भी आपका आधा हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों के दोनों जो होंगे आपके, वो दोनों के दोनों आपके क्या हो रहे हैं, हाफ हो रहे हैं, ठीक है। So this will be our final answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।